बूझो तो जाने, साहसी सलोनी। अच्छा बताइए, जंगल के पास वाले गाँव में सलोनी किसके साथ रहती थी? पापा के साथ, माँ के साथ या बहन के साथ? तो आपने देखा सलोनी अपनी माँ के साथ रहती है। और सलोनी की माँ क्या काम करती थी? खाना बनाने का काम करती थी, पढ़ाने का काम करती थी या मिट्टी के बर्तन और मूर्तियाँ बनाने का काम करती थी? हाँ तो हमने देखा कि माँ मिट्टी के बर्तन और मूर्तियाँ बनाती थीं। सप्ताह में एक दिन सलोनी की माँ मूर्तियाँ लेकर कहाँ जाती थी? पहाड़ों पर जाती थी, नदियों पे जाती थी या शहरों में बेचने के लिए जाती थी? हाँ तो आप जान ही गए होंगे कि माँ बर्तन बेचने के लिए, मूर्ति बेचने के लिए शहरों में जाती थी। गाँव में अधिकतर कौन लोग रहते थे? हाथ से काम करने वाले दस्तकार या मशीन से काम करने वाले? तो गाँव में अधिकतर कारीगर और दस्तकार रहते थे। एक दिन रात के समय अचानक जंगल की ओर से किसके बजने की आवाज़ आने लगी? तो आपको पता ही चल गया है किसकी आवाज़ आने लगी? घंटे की। जंगल में जाते हुए सलोनी फलों की टोकरी लेकर जा रही थी, फूलों की टोकरी लेकर जा रही थी या मूर्ति की टोकरी लेकर जा रही थी? हाँ, आप समझ ही गए हैं, मूर्तियों की टोकरी लेकर जा रही थी। सलोनी जब जंगल से जा रही थी तो उसने क्या देखा? यह देखा कि पेड़ पर चिड़िया हैं या यह देखा कि पेड़ पर बंदर लटके हुए हैं और उस पर एक घंटा भी लटका हुआ है? तो आपने देखा पेड़ पर बंदर लटके हुए थे और उसी पेड़ पर एक घंटा भी लटका हुआ था। तो मुखिया जी और गाँव वालों ने क्या देखा कि पेड़ पर बंदर लटके हुए हैं और उनके लटकने से, उनके झूलने से घंटा बज रहा है या पेड़ पर भूत लटके हुए हैं? तो सबने देखा कि पेड़ पर बंदर लटके हुए थे और उनके झूलने से घंटा बज रहा था और ये सब देखकर सब हंसने लगे। धन्यवाद।